अगर आपका परिवार खाद्य सुरक्षा योजना में शामिल है तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है। तो उसी अपडेट के बारे में आज के इस वीडियो में आप सभी को जानकारी देने वाला हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि अगर आप खाद्य सुरक्षा योजना में शामिल हैं तो आपके परिवार के सभी सदस्यों को पांच किलो गेहूं वितरण किए जाते हैं राजस्थान के अंदर। लेकिन अब अपडेट ये है कि गेहूं के साथ ही साथ बाजरा भी आपको मिलेगा। तो ये बाजरा आपको कौन-कौन से महीनों में दिया जाएगा और ये कब दिया जाएगा, तो इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में आज के इस वीडियो में आप सभी को जानकारी देने वाला हूं। तो राजस्थान सरकार यहाँ पे बाजरा वितरण करने से संबंधित विचार विमर्श कर रही है। उसके बाद यहाँ पे राज्य सरकार के द्वारा समर्थन मूल्य पे बाजरे की खरीद की जाएगी इस वर्ष। उसके बाद जैसे ही नवंबर, दिसंबर व जनवरी महीना आएगा, यानी कि नवंबर, दिसंबर, जनवरी, इन तीन महीनों के अंदर जितने भी लोग खाद्य सुरक्षा योजना में शामिल हैं उन सभी लोगों को बाजरा प्रत्येक मेंबर का पांच किलो मिलने लग जाएगा। तो ये एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। इसके बारे में राज्य सरकार विचार विमर्श कर रही है। अगर विचार विमर्श के दौरान उनको अगर लगता है कि ऐसा किया जाना चाहिए तो राजस्थान सरकार पहले समर्थन मूल्य पे बाजरे की खरीद करेगी और उसके बाद आप सभी को ये बाजरा वितरित करेगी। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही थी, क्योंकि राजस्थान के अंदर बाजरे की रोटी खाना सर्दी के मौसम में बहुत ज्यादा लोग पसंद करते हैं। तो जिस किसी को भी बाजरे की रोटी खाना पसंद है और वो खाद्य सुरक्षा योजना में शामिल हैं तो उनके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है कि उनको निःशुल्क बाजरा मिल सकेगा। तो ये एक न्यू अपडेट थी, तो मुझे लगा क्यों ना वीडियो बना के खाद्य सुरक्षा योजना में शामिल परिवारों को जानकारी दूं। इसके अलावा खाद्य सुरक्षा योजना से जुड़ी हुई एक और न्यू अपडेट जल्द ही आने वाली है। अगर उस अपडेट के बारे में अगर आपको जानकारी की जरूरत है तो जल्द से जल्द आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्राइब करने के लिए इसी वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद एक बेल आइकन दिखाई देगा, उसको उसके ऊपर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेने हैं, जिससे कि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन मिलेगा और उस नोटिफिकेशन के जरिए आप उस वीडियो को देख के ज्यादा से ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो अगर आपको ये जानकारी कैसी लगी और राजस्थान सरकार की तरफ से अगर बाजरा वितरित किया जाता है तो किया जाना चाहिए या फिर नहीं किया जाना चाहिए, ये आप कमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताएं कि किन-किन लोगों को बाजरे की रोटी खाना पसंद है। तो ये सभी लोग कमेंट बॉक्स में जाके जल्द से जल्द कमेंट करके बता सकते हैं। तो बाय बाय दोस्तों।